परिचय करते समय हमें कुछ विशेश बातों का ध्यान रखना चाहिए। उनके बारे में जानना चाहोगी। हाँ, क्यों नहीं, बताओ ना। ठीक है, तो आओ इस पार्ट में हम इस विशेश पर विस्तार से चर्चा करते हैं। उद्देश्चे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। समान आकार और समान आपमाप की होनी चाहिए। समरूप आकृतियां समरूप आकृतियों का आकार आवश्यक रूप से समान होता है, परन्तु उनका आमाप भिन्न हो सकता है। इस जिन्न का अर्थ है समरूप। जब आप किसी चित्र का आवर्धित चित्र प्राप्त करते हैं, तो वह चित्र समरूप चित्र होता है। स्लाइड बनाने के उद्देश से चित्र के आकार को छोटा भी किया जा सकता है। अतहा समरूप आकृतियां दो ऐसी आकृतियां होती हैं जिनका आगार समान तथा भुजाएं समानुपाती होती हैं समरूप आकृतियां भाग दो समान भुजा संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होंगे यदि उनके संगत को उन समान हो तथा उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में हो संगत भुजाओं के समान अनुपात को बहु भुजों का स्केल कुणा कहते हैं सभी सर्वांग सम आकृतियां समरूप होती हैं किन्तु यह आवशक नहीं है कि सभी समरूप आकृतियां सर्वांग सम हों उधारण निम्न आकृतियों पर ध्यान दीजे इस पश्टता AB बटे PQ बराबर BC बटे QR बराबर CD बटे RS बराबर DA बटे SP बराबर 2 दिया है और कृण A बराबर कृण P, कृण B बराबर कृण Q, कृण C बराबर कृण R, कृण D बराबर कृण S भी दिया है अतहा ये वर्ग समरूप आकृतियां हैं क्योंकि इनकी संगत भुजाएं समानुपातिक हैं तथा इनके संगत कृण बराबर हैं तिर्भुजों की समरूपता यदि किसी तिर्भुज के कौन, किसी अन्य तिर्भुज के कोणों के पराबर हूँ, तो ऐसे तिर्भुज समान कोणिक तिर्भुज कहलाते हैं समान कोणिक तिर्भुजों का आकार समान होता है परन्तु आम आप भिन्न हो सकते हैं अतहा समान कोणिक तिर्भुजों को समरूप तिर्भुज भी कहा जाता है अत्वा हम ये कह सकते हैं कि यदि दो तिर्भुज समरूप हैं तो वे समान कोणिक होंगे संगत भुजाएं समानुपाती होंगी और उनमें से एक तिर्भुज की किनी दो भुजाओं के अंतरगत बनने वाला कोण दूसरे तिर्भुज की संगत भुजाओं के अंतरगत बनने वाले कोण के बराबर होगा दो समान कोणिक तिर्भुजों में किन्ही दो संगत भुजाओं का अनुपाद सदैव बराबर होता है आधार भूत समानुपादिक्ता प्रमै यदि किसी तिर्भुज की एक भुजा के समान तर अन्य दो भुजाओं को भिन भिन बिन बिन्दूओं पर प्रतिछेत करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो वे अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में सम्दुई भाजित हो जाती है दिया है एक तिर्भुज ABC में D वा E, AV तथा AC पर क्रमशाह इस प्रकारिस्थित हैं कि DE, BC के समान तर है सिद्ध करना है AD बटे DB बराबर है AE बटे EC के रचना BE को CD से मिलाइए E से AB पर एक लंब EF खींचिए उपत्ति चोकि DE समान अंतर है BC के अताह तिर्भुज BDE का क्षेत्रफल बराबर है तिर्भुज CDE के क्षेत्रफल के इसे हम समीकरन एक से चिनित करते हैं चोकि A की ही आधार पर तथा A की ही जैसे समान अंतरों के मध्ध बने तिर्भुजों का क्षेत्रफल समान होता है। तिर्भुज A-D-E का क्षेत्रफल बटे तिर्भुज B-D-E का क्षेत्रफल बराबर है A-D बटे B-D-K इसे समीकरण 2 से चिन्नित कीजिए। इसी प्रकार तिर्भुज A-D-E का क्षेत्रफल बटे तिर्भुज C-D-E का क्षेत्रफल बराबर है A-E बटे C-E के इसे समीकरण 3 से चिन्नित कीजिए। समीकरण 2 वा 3 से हमें A-D बटे B-D पराबर A-E बटे C-E प्राब्द होता है। इस प्रमय का विलोम भी सत्य है जिसके अनुसार यदि कोई रेखा किसी तिर्भुज की किनी दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है तो वह रेखा तीसरी भुजा के समानतर होगी। तिर्भुजों की समरूपता के उधाराण। दे गई आकरिती में D-E समानतर है A-C के तथा D-F समानतर है A-E के तो सिद्ध कीजिए कि B-F बटे F-E पराबर है B-E बटे E-C के। हल तिर्भुज A-B-C में D-E समानतर है A-C के इसलिए आधारभूत समानुपातिकता प्रमेद्वारा B-D बटे D-A पराबर है B-E बटे E-C के। इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए तिर्भुज B-A-E में D-F समानतर है A-E के इसलिए आधारभूत समानुपातिकता प्रमेद्वारा B-D बटे D-A पराबर है B-F बटे F-E के इसे समीकरण दो से चिन्हित कीजिए अब समीकरण एक और दो से हमें B-E बटे E-C पराबर B-F बटे F-E प्राप्त होता है तिर्भुजों की समरूपता के उधारण A-B-C-D एक समलंब है जिसमें A-B समानतर है D-C के तथा उसके विकरण परसपर बिंदू ओपर प्रतिछेत करते हैं दर्चाइए कि A-O बटे B-O परावर है C-O बटे D-O के हल बिंदू O से होती हुई एक रेखा E-F इस प्रकार कीजिए कि E-F समानतर हो C-D के त्रिभुज A-D-C में E-O समानतर है C-D के मौलभूत समानुपातिक प्रमय का प्रयोग करने पर हमें A-E बटे E-D बरावर A-O बटे O-C प्राप्त होता है इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए त्रिभुज A-B-D में E-O समानतर है A-B-K अताहा मौलभूत समानुपातिक प्रमय का प्रयोग करने पर हमें E-D बटे A-E बरावर O-D बटे B-O प्राप्त होता है अर्थात A-E बटे E-D बरावर है B-O बटे O-D के इसे समीकरण दो से चिन्हित कीजिए अब समीकरण एक और दो से हमें A-O बटे O-C बरावर B-O बटे O-D प्राप्त होगा अर्थात A-O बटे B-O बरावर है O-C बटे O-D के त्रिभुजों की समरूपता है तू कसौटियां त्रिभुजों की समरूपता है तू तीन मुख्य कसौटिया है A-A-A या A-A S-S-S तथा S-A-S यदि दो त्रिभुजों में संगत कोण परावर हों तो संगत भुजाएं समानुपातिक होंगी अर्थात उसी अनुपात में और इसलिए वे त्रिभुज समरूप होंगे दो त्रिभुज A-B-C तथा D-E-F समरूप होंगे यदि कोण A बराबर कोण D कोण B बराबर कोण E कोण C बराबर कोण F और A-B बटे D-E बराबर B-C बटे E-F बराबर C-A बटे F-D ऐसे मामले में हम त्रिभुज A-B-C समरूप त्रिभुज D-E-F लिखते हैं त्रिभुजों की समरूपता है तू कसोटियां दो S-S-S समरूपता यदि दो त्रिभुजों की संगत भुजाएं समानो पातिक हैं तो वे त्रिभुज समरूप होंगे दो त्रिभुजों A-B-C और D-E-F में यदि A-B बटे D-E बराबर B-C बटे E-F बराबर C-A बटे F-D है तो ऐसे त्रिभुज S-S-S समरूपता कसोटी के नुसार समरूप होंगे A-A-A समरूपता यदि दो त्रिभुज समान कोणिक हों अर्थात जिसके तीनों कोण परस पर बराबर हों तो वे समरूप होंगे A-A समरूपता यदि किसी तिर्भुज के दो कोण दूसरे तिर्भुज के दो कोणों के क्रमशह बराबर हों तो वे तिर्भुज समरूप होंगे S-A-S समरूपता यदि दो तिर्भुजों में संगत भुजाओं का एक युक्म समानुपातिक हो तथा अंतरगत कोण बराबर हों तो वे तिर्भुज समरूप होंगे। तिर्भुज ABC वा DEF में कोण A बराबर कोण D और AB बटे DE बराबर BC बटे EF बराबर CA बटे FD है, तो दोनों तिर्भुज ABC तथा DEF SAS समरूपता कसौटी के अनुजार समरूप होंगे। उधारन निम्न आकरिती में तिर्भुज ODC समरूप है तिर्भुज OBA के कोण BOC बराबर 125 डिकरी है तथा कोण CDO बराबर 70 डिकरी है, तो कोण DOC, कोण DCO एवं कोण OAB के माप क्या होंगे। आईए इसे हल करते हैं। DOB एक सरल रेखा है, इसलिए कोण DOC जमा कोण COB बराबर है 1803 डिकरी के। अर्थात कोण DOC बराबर होगा 55 डिकरी के। चोगी तिर्भुज के तीनों कोणों का योग 1803 होता है। इसलिए तिर्भुज DOC में कोण DCO जमा कोण CDO जमा कोण DOC बराबर 1803 डिकरी। जैसा कि हम पहले ही कोण DOC ग्याद कर चुके हैं और कोण CDO हमें दिया गया है। अता हम इस समीकरण में दोनों कोणों का मान रख कर इसकी गणना करेंगे। जिससे हमें कोण DCO 55 डिकरी प्राब्त होगा। दिया है कि तिर्भुज ODC समरूप है तिर्भुज OBA के। इसलिए कोण OAB बराबर है कोण OCD के। क्योंकि समरूप तिर्भुजों के संगत कोण बराबर होते हैं। अर्थात कोण OAB 55 डिकरी प्राब्त होगा। निम्न आकरिती में यदि तिर्भुज ABE सर्वांग सम हो तिर्भुज ACD के तो दर्शाइए कि तिर्भुज ADE समरूप है तिर्भुज ABC के। हल दिया है तिर्भुज ABE सर्वांग सम है तिर्भुज ACD के इसलिए AB बराबर AC इसे समिकरण एक से चिन्हित कीजिए। तथा CPCT द्वारा ही AD बराबर AE इसे समिकरण दो से चिन्हित कीजिए। तिर्भुज ADE और तिर्भुज ABC में समिकरण दो को एक से विभाजित करने पर हमें AD बटे AB बराबर AE बटे AC प्राप्त होता है। कोण A बराबर कोण A ये उभेनिष्ट कोण है। इसलिए SAS समरूपता कसोटी कैनुसार तिर्भुज ADE समरूप है तिर्भुज ABC के। एक तिर्भुज ABC की BC भुजा पर एक बिंदू D इस प्रकार स्थित है कि कोण ADC बडाबर कोण BAC है। दर्शाये की CA वर्ग बराबर CB गुणा CD है। हल तिर्भुज ADC और तिर्भुज BAC में कोण ADC पराबर कोण BAC ये दिया गया है। कोण ACD पराबर कोण BCA ये उभेनिष्ट कोण है। इसलिए AA समरूपता कसोटी के नुसार तिर्भुज ADC समरूप है तिर्भुज BAC के। हम जानते हैं कि समरूप तिर्भुजों की संगत भुजाएं समानुपात में होती हैं। इसलिए CA बटे CB बराबर है CD बटे CAK। अर्थात CA वर्ग बराबर CB गुणा CD है। क्या आप जानते हैं। तिर्भुज तीन भुजाओं वाला एक ऐसा बहु भुज होता है जिसमें तीन शीर्ष या कोने होते हैं। तिर्भुजों का प्रयोग आम तोर पर कलात्मक कारियों में सहायक धाचे वा आकृतियां बनाने हितू विनिर्मान में किया जाता है। विद्यार्थी अपनी कक्षाओं में जयामिती और त्रीकून मिती सहीत तिर्भुजों के संबंध में विस्तार से सीखते हैं। तिर्भुज जयामिती तिर्भुजों के कुडधर्मों का एक ऐसा अध्यान है जिसमें संबंधित तिर्भुज केंद्र, तिर्भुजी ये रेखाएं, केंद्रिये वृत्त, तिर्भुजी ये घनाकार तथा अन्ने काफी कुछ समाहित है। त्रिपुजों के संदर्प में इन जयामितिये वस्तुओं के प्राया उलेकनिये गुण धर्म होते हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। दो आकरितियां जिनका आगार समान हो, किन्तु अमाप आवश्यक रूप से समान ना हो, समरूप आकरितियां कहलाती हैं। सभी सरवांसम आकरितियां समरूप होती हैं, किन्तु इसका विलोम सत्ते नहीं है। समान भुजा संख्या वाले दो तिर्भुज समरूप होते हैं, यदि उनके संगत कौन बराबर हों, तथा उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में हों, अर्थात समानुपात एक यदि तिर्भुज की एक भुजा के समानतर, कोई रेखा उसकी अन्य दो भुजाओं पर निश्यत बिंदों को प्रतिछित करती हुई खीची जाती है, तो वे अन्य भुजाएं समान अनुपात में विभाजित हो जाती हैं यदि किसी तिर्भुज की दो भुजाओं को कोई रेखा समान अनुपात में विभाजित करती है तो वह रेखा तिर्भुज की तीसरी भुजा के समांतर होती है यदि दो तिर्भुजों में संगत कोण पराबर हूँ तो उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में होती है और इसलिए वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं ए ए ए समरूपता कसौटी के आधार पर यदि दो तिर्भुजों में एक तिर्भुज के दो कोण, दूसरे तिर्भुज के दो कोणों के करमशा पराबर हूँ तो वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं ए ए समरूपता कसौटी के आधार पर यदि दो तिर्भुजों में संगत भुजाएं समान अनुपात में हैं, तो उनके संगत कूण बराबर होते हैं, और इसलिए वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं SSS समरूपता कसौठी यदि किसी तिर्भुज का एक कूण, दूसरे तिर्भुज के एक कूण के बराबर हो और उन कोणों को अंतरगत करने वाली भुजाएं समान अनुपात में यानि समान अनुपाती हों, तो वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं SSS समरूपता कसौठी झाल